जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका फिर से एक बार MATHS BYRISHI पे। उम्मीद करता हूं आप लोग अपनी एनडीए की तैयारी शानदार तरीके से कर रहे होंगे। पूरी प्लेलिस्ट का आपने प्रयोग किया होगा, छोटी-छोटी बातों का आपने ध्यान रखा होगा। एक आखिरी सुझाव मेरी तरफ से, OMR SHEET में किसी प्रकार की गलती मत करना। यूपीएससी जो इंस्ट्रक्शंस देती है, यूपीएससी जो ये एग्जाम करा रही है, उनके द्वारा दिए गए इंस्ट्रक्शंस को मैं इस वीडियो में तुम्हारे सामने बताने जा रहा हूं। किन बातों का तुम्हें ध्यान रखना चाहिए omr फिल करते हुए NDA 2 2023 के पेपर में, ये एक एक बात मैं बहुत डिटेल से बताने जा रहा हूं, बहुत ध्यान से सुनना और हर चीज को बारीकी से अप्लाई करके आना। देखो बच्चों, सबसे पहली बात, किस तरह के मिस्टेक्स होते हैं, किस तरह के मिस्टेक्स होते हैं। Not reading the instructions carefully, आपको जो सूचनाएं, जो बातें दी गई हैं उसको आप ध्यानपूर्वक पढ़ें। इतना ना घबरा जाएं कि क्या बातें लिखी हुई हैं, इसको आप पढ़ ही नहीं रहे हैं या आप समझ नहीं रहे हैं। अंग्रेजी हिंदी दोनों भाषाओं में ये बातें लिखी होती हैं, आपको ध्यानपूर्वक उसे पढ़ना चाहिए, समझना चाहिए, ठीक है। यूजिंग द रॉन्ग पेन और पेंसिल, यूपीएससी एनडीए की अगर मैं बात करूं, तुम्हें बॉल पॉइंट पेन ब्लैक या ब्लू कलर का यूज करना होता है। सही पेन का सिलेक्शन कर लो। एक OMR SHEET, तुमने जहां से भी तुमने पढ़ाई की है, तुमने OMR SHEET देखा होगा किस प्रकार का रहता है। तुम उस omr के शीट के हिसाब से देखो कौन सा पेन उस पे सबसे सूटेबल तरीके से काम कर रहा है, ठीक है। इस पे समय लगाओ, देखो किस तरह का पेन सही रहेगा, ठीक है। Use the correct pen. Filling the bubbles incorrectly, bubbles को अगर आपने इनकरेक्टली फिल किया, ये जो गोले हैं इन्हीं को बबल्स कहते हैं। Skipping the questions, not double checking the answers, कई बार बच्चे जल्दी जल्दी में चेक नहीं करते, गलती कर देते हैं, सिली मिस्टेक्स कर देते हैं। रैंडमली मैं कहता हूं चेक कर दो, ठीक है। बताऊंगा एक एक बात अभी डिटेल में बताऊंगा। फोल्डिंग और क्रीजिंग द OMR SHEET, कई बार बच्चे क्या करते हैं, OMR SHEET को जो है ध्यान से नहीं रखते हैं। कुछ लोग तो ऐसे फोल्ड करके रख देते हैं कि हाँ भाई क्वेश्चन पेपर के नीचे ही रख दिया फोल्ड करके, है ना, गलती से इधर से फोल्ड कर दिया उधर से फोल्ड कर दिया। भाई ऐसी गलती मत करना। ऑप्टिकल मार्क रीडर, ये स्कैनर, ये मैनुअल चेक नहीं होता है, ये कंप्यूटराइज चेकिंग होती है। और ये आपको समझना पड़ेगा कि अगर एक भी फोल्ड कहीं पे भी ऐसा आया तो आपकी चेकिंग में गड़बड़ी आ सकती है, जिसके लिए आप खुद जिम्मेदार होंगे। कई बार तो पेपर भी कैंसिल हो सकता है, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा इन बातों का। Then not marking the answers in the correct order और अटेंडेंस शीट। अटेंडेंस शीट की बात बड़ी जरूरी है। हर बात को मैं किस तरीके से बताऊंगा, जो यूपीएससी ने अपनी वेबसाइट पे इंस्ट्रक्शंस दे रखे हैं, मैं उन्हीं को एलैबोरेट करके आपके सामने रखने जा रहा हूं। इन सबसे पहले मैंने अपने टाइम पे, कहा गया भाई मेरा पेन, ये रहा, मैंने अपने टाइम पे omr रंगने की भी प्रैक्टिस की थी। 2003 में जब मैंने एनडीए दिया था, क्वालिफाई किया, बढ़िया सी रैंक लेके आया, तो मैंने उस टाइम पे जो है omr रंगने की प्रैक्टिस की थी। लिटरली बता रहा हूँ बच्चों, राइट। जब मैं प्रैक्टिस करता था omr इस तरीके से प्रिंट आउट निकाल लिया था और उसको खुद रंगने की प्रैक्टिस करता था। कौन सी कलम का प्रयोग करना है, कैसे omr फिल करने की स्ट्रेटजी है। जैसे मैंने क्वेश्चन पेपर में सॉल्व कर लिया, मैंने इस स्ट्रेटजी पे टाइम मैनेजमेंट पे पिछला एक वीडियो भी आपको दिया था, तो कैसे लगाएं और टाइम मैनेजमेंट क्या होना चाहिए, उसको मैं रिपीट नहीं करूंगा। अगर आपने उसको नहीं देखा है जरूर से देख के जाइएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट। किस तरीके से तुम्हें कैलकुलेटेड रिस्क लेना है, वो सारी बातें, टाइम मैनेजमेंट क्या है, जल्दी होने वाले क्वेश्चंस कब करने हैं, देर से होने वाले क्वेश्चंस कब करने हैं, कौन से क्वेश्चन छोड़ने हैं, ये सारी बातें मैंने पीछे बता रखी हैं। I am not repeating those things, ठीक है। <coughs> यहाँ पे जैसे सपोज करो मुझे यहाँ पे फिल करना है सेवन का डी, राइट। तो मैं अपने क्वेश्चन पेपर को देख लिया, मैंने क्वेश्चन पेपर को, राइट, मैंने देख लिया अगले तीन सवालों में से सेवन का डी, नाइन का ए, टेन का डी, एट मैंने छोड़ रखा है, seven D, nine A, ten D, seven C है, सेवन डी। सबसे पहले मैं क्या करता हूं, ये जो आउटर सर्कल है, आउटर सर्कल, इसको फिल कर देता हूं और फिर अंदर वाले को घर फटाफट फटाफट ऐसे कर देता हूं, ठीक है। बाकी आपकी अपनी मर्जी है, आप किस प्रकार से करते हैं। एट क्वेश्चन मैंने छोड़ दिया, मान लो नाइन्थ का ए था मेरा आंसर, मान लो नाइन्थ का आंसर मैं ए मार्क करना चाहता हूं, तो जो बाहर का आउटर बाउंड्री है, जो सरकमफेरेंस है, उसको मैंने पहले गोला कर लिया ताकि उसके बाहर और सही तरीके से फिलिंग हो सके, ठीक है। मैं यहाँ पे स्क्रीन पे कर रहा हूँ, आप ज्यादा अच्छे से इसको omr पे कर पाएंगे, ठीक है भैया। पतला पेन मैंने ले रखा है, आप उसी तरीके से अकॉर्डिंगली आप चेक कर लेंगे क्या हो रहा है। इन्हांसमेंट आपको करनी है यहाँ पे। मान लीजिए मुझे टेन का डी मार्क करना है, टेन का सी मार्क करना है, लेट्स से टेन का सी मार्क करना है। आउटर सर्कल पहले फिल कर रहा हूं, उसके बाद अंदर तेजी से हाथ चलाऊंगा फटाफट से फटाफट से, कहीं भी गोले को एक्सीड नहीं करूंगा और स्पीड भी ध्यान देनी है, एक्यूरेसी भी ध्यान देनी है, राइट। रैंडमली मान लो मैंने दस में से पांच सवाल किए हैं, तो रैंडम तरीके से, राइट, because जब omr फिल करते हैं तो क्या होता है, कई बार गलती हो जाती है। अगर पांचवे की जगह छठे में हमने बी मार्क कर दिया तो आगे की सारी सीक्वेंस खराब हो जाती है। तो हर दस पंद्रह सवाल पे एक बार रैंडमली चेक कर लो सेवन का क्या डी था कि नहीं, गलती से लास्ट वाला तो नहीं देख लिया, ठीक है। तो वो एक बार रैंडमली दो चार क्वेश्चंस का बीच बीच में हर दस, दस सवाल में से दो चार क्वेश्चन का चेक करते रहना, ठीक है। आओ अब मैं तुम्हें यूपीएससी के उस पीडीएफ पे लेके चलता हूं जो यूपीएससी ये इंस्ट्रक्ट करती है कि omr में किस तरह की गलतियां स्टूडेंट्स में पाई गई हैं और कैसे उसका ध्यान देना है। Let me take you to that.
ये मैंने यूपीएससी की वेबसाइट से निकाला है बच्चों, क्या बातें यूपीएससी बता रही है मैं इस पे सीधे सीधे बात करूंगा, राइट। यूपीएससी का क्या कॉमन मिस्टेक्स हैं जो यूपीएससी ने खुद अपनी वेबसाइट पे दे रखा है। OMR SHEET यूपीएससी की कैसी है, centre code, subject, booklet series, subject code, roll number, attendance number और ये सारी चीजें, उदाहरण के लिए इंस्ट्रक्शंस, ये सब कुछ तुम्हें यहाँ पे लिखा होता है। एक एक करके मैं वो सारे मिस्टेक्स आपको बताता हूँ जो अक्सर आपसे होते हैं, जो आपको नहीं करने हैं, जिस जो आपको अभी ध्यान देना है। लास्ट के एक दिन जो ये बच गया है इसमें आप इन बातों को प्रैक्टिस करेंगे। omr की फोटोकॉपी निकाल के यार दस रुपए खर्च कर लो भाई और थोड़ा उसको प्रैक्टिस कर लो, राइट। पेन वगैरह चेक करो, दो तीन पेन यूज करके देखो कौन सा बॉल पॉइंट पेन सही तरीके से यूज होगा, ये सब बातें ध्यान से देखो, ठीक है। देखो सबसे पहला मिस्टेक यूपीएससी जो कहती है, जो बच्चे करते हैं, because देखो जो एग्जाम करा रही है, खुद से पेपर देख रही हैं, तो उनसे बेहतर मिस्टेक्स मैं और कोई और क्या बताएगा, राइट। तो मैंने इसलिए यूपीएससी की वेबसाइट से ही, upsc.gov.in से ही ये पीडीएफ डाउनलोड किया है और वहीं से मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ, ठीक है। तो देखिए सबसे पहली गलती होती है बच्चों से क्या, encoding booklet series. Booklet series में अक्सर गलती होती है। इन्होंने क्या कर दिया, सी मार्क कर दिया। अब इनकी बुकलेट सीरीज थी ए, आपको भी पता है ए बी सी डी में से चार में से कोई एक बुकलेट आपको मिलने वाली है, अलग अलग सीरीज होते हैं, ठीक है। मान लीजिए आपको ए सीरीज मिली है तो ऊपर आपने ए लिखा, यहाँ आपने ए मार्क करना था, यहाँ इन्होंने ए लिख दिया, नीचे सी लिख दिया, गलती हो गई ना, ठीक है, गलत, पहला मिस्टेक, पहला मिस्टेक जो बच्चे करते हैं। अच्छा जी, दूसरा क्या, इन्होंने एनकोडिंग ही नहीं की, बुकलेट सीरीज ही नहीं मार्क की। अरे भाई जब बुकलेट सीरीज नहीं मार्क करोगे पेपर तुम्हारा चेक कैसे होगा? बुकलेट सीरीज, हर बुकलेट में ऑलमोस्ट 90% क्वेश्चन सेम होते हैं, बट उसकी सीक्वेंसिंग डिफरेंट होती है, 5-10% क्वेश्चंस भी बदले जाते हैं, ठीक है। इसीलिए आप बुकलेट सीरीज को बहुत ध्यान से मार्क करेंगे, बी वेरी केयरफुल। ऊपर लिखना भी है और नीचे इस बबल को भी फिल करना है, ध्यान रखना इस बात को, ठीक है भाई। अगली गलती क्या बताती है यूपीएससी? अगली गलती बताती है encoding subject code and roll number. अब सब्जेक्ट कोड, जैसे जनरली तुम्हें दो सब्जेक्ट कोड मिलेंगे, पेपर वन MATHEMATICS है जीरो वन होता है और पेपर टू तुम्हारा जीएटी है वो जीरो टू होता है, ठीक है। यहाँ इन्होंने जीरो टू फिल किया, जीरो और टू इस तरीके से फिल करा। रोल नंबर है जीरो एट वन, देख पा रहे हो ना, एक एक चीज बिल्कुल डिटेल से बता रहा हूं, ध्यानपूर्वक समझना, ठीक है। फोर एट फोर फाइव इस तरीके से सिस्टमेटिकली इन्होंने फिल करा है। ऑन the other side जो गलती हो रही है, यहाँ कैसे गलती हो रही है, जीरो टू है, इन्होंने जीरो वन मार्क कर दिया, जीरो वन मार्क कर रखा है तो भाई गलत हो गया ना। ये सारी बातें जो तुम्हें फिल करनी है ये एग्जाम शुरू होने से पहले ही फिल कर देनी है, तो इसमें गलती का स्कोप मिनिमाइज किया जा सकता है, हंड्रेड परसेंट गलती अवॉइड की जा सकती है अगर आप थोड़ा केयरफुल रहेंगे। एग्जाम के दौरान तुम्हें ये सब नहीं फिल करना है। एक बार को अटेंडेंस जो शीट आती है वो तो फिर भी चलो एग्जाम के दौरान आती है, बीच में आती है, लेकिन वो भी कंसिडरेबल अमाउंट होता है कि हाँ भाई बच्चों को पहले से पता होना चाहिए कि वो अटेंडेंस में भी हमें साइन करना है, लिखना है सारी डिटेल्स सही तरीके से। वो ही बताऊंगा, वो भी यूपीएससी के हिसाब से बताऊंगा क्या उन्होंने उन्होंने क्या इंस्ट्रक्शंस दे रखे हैं।
तो EXAM शुरू होने से पहले आप जाएं, omr आपको पहले मिल जाता है, आप काम पे लग जाएं। लिखा होता है don't open the seal till you are instructed. किसका सील? क्वेश्चन पेपर का भाई। omr तो सही से भर लो, अच्छा खासा समय होता है। इसीलिए कहा जाता है भाई सेंटर कम से कम आधा एक घंटा पहले पहुंचे आप, एंट्री हो रही है आप एंट्री वहां पहले कर लें, आपको omr मिल जाएगी, आप फिल कर लें। पेपर शुरू होने से पहले अगर आप सही समय से पहुंच रहे हैं, आपके पास आराम से पंद्रह बीस मिनट का, दस मिनट का समय तो सबके पास होता है, और ये कायदे से फिल करने में पांच सात मिनट से ऊपर नहीं लगते हैं, मैक्सिमम फाइव टू सेवन मिनट्स लगते हैं। मेरी बात है, उम्मीद है आप मेरी हर छोटी छोटी बात को समझ रहे होंगे, ठीक है। और क्या है जी, रोल नंबर वगैरह समझ में आ गया। और क्या गलतियां होती हैं हमसे? अब देखो ये कितनी बड़ी गलती है। कई बार हमारी आदत होती है टेंथ में ट्वेल्थ में पेपर में ऊपर लिख देते हैं जय श्री राम ओम, भाई ऐसी सेवन एट सिक्स अलग अलग धर्म के बच्चे अलग अलग चीजें लिख देते हैं। भाई इस तरह की बातें मत करना, राइट, डोंट राइट एनीथिंग। यहाँ देखो साफ साफ लिखा हुआ है, दिख रहा है तुम्हें, जय श्री राम ओम लिख रखा है। फिर यहाँ ये साइड में जो नंबर्स दे रखे हैं, ये जो स्कैनिंग के लिए यूज होता है, omr स्कैनर यूज करता है, यहाँ साइड में इसने पेंट कर दिया अपने आप से, नीचे पेंट कर दिया, जबकि ध्यान से देखना नीचे लिखा होता है please do not mark anything in this area. साफ साफ लिखते हैं कि भैया यहाँ मत लिखो, यहाँ तुम्हारी आंसर शीट की रिस्पॉन्स शीट होती है, रिस्पॉन्स शीट नंबर होता है, ये सब तुम्हें अटेंडेंस शीट में साइन करना होता है, लिखना होता है कि तुम्हारी omr की रिस्पॉन्स शीट नंबर क्या है, क्वेश्चन पेपर की बुकलेट नंबर क्या है, वो सब तुम्हें वहां पे एंटर करना होता है, उसी हिसाब से चेकिंग होती है। ठीक है मेरे भाई, समझ में आ रही बातें? ओके, तो ये इन बातों का आप ध्यान रखेंगे किस प्रकार से क्या गलतियां होती हैं, हमें क्या नहीं करनी है। और क्या चीज है भैया, और क्या कहती है यूपीएससी? एरर इनकम्प्लीट बबलिंग। अब अगर आप बबल बबल मैंने अभी फिल करना तुम्हें सिखाया एग्जैक्टली कैसे आउटर एरिया, बाकी तुम्हारी मर्जी है, जो तुमने प्रैक्टिस किया उसको इंप्लीमेंट करो। If it is working well for you very good, otherwise मैंने तुम्हें एक तरीका बता रखा है किस कैसे मैं करता था, ठीक है, not recommended, it just a suggestion, ठीक है, मैं ऐसा कोई नहीं बोल रहा कि वो ऐसी करो, if it is working for you great. तो एरर कैसे बबल करने आप एग्जैक्टली सही तरीके से एग्जैक्ट करेंगे। यहाँ पे क्या हो रखा है, ए को सही से नहीं किया, सी को आधा करा है, ए को आधा करा है, तो भाई ये तरीका गलत है। आपको बबल पूरे पूरे सही तरीके से मार्क करने हैं, सही सीक्वेंस में मार्क करने हैं जिसका आंसर जो है, ठीक है। अच्छा एक और गलती क्या होती है, क्योंकि देखो तुम्हें पेन से मार्क करना है, भूलो मत, तुम्हें पेंसिल नहीं है, राइट। पेंसिल से एक समय था जब पेंसिल से मार्क करता था बच्चा, कोई गलती करता था इरेजर से इरेज करके ठीक कर देता था। अब क्या हो रहा है, बच्चे कई बार क्या करते हैं, अगर मान लो उसने गलती से सेवन का आंसर सी देना चाहिए था, उसने बी पे मार्क कर दिया है, अब वो क्रॉस लगा देता है। अरे भाई इस तरह गलती मत करो। अब अगर तुमने उसको मार्क कर भी दिया तो वो नंबर तुम्हारे गए। MATHS में जहां तुम्हें ढाई नंबर मिलने थे वहां पांच बटे छह नंबर कटेंगे। अब तुम वहां टिक क्रॉस करके अपनी एलिजिबिलिटी खराब मत करो, डोंट एवर डू दैट. अगर गलती हो गई है एक तो पहले संभल के करो, लेकिन अगर हो गई है तो अब उसको और बड़ी गलती ना बना दो। Don't make it a blunder, it it was a mistake, let it be a mistake, don't make it blunder, ठीक है।
अच्छा जी, बहुत बढ़िया। देन अटेंडेंस, जो स्कैनेबल अटेंडेंस लिस्ट होती है, इसमें भी कई बार आपसे गलतियां होती हैं। क्या गलतियां होती हैं एग्जैक्टली पिन पॉइंट करके बता रहा हूं, जो यूपीएससी बता रही है, ठीक है, उन्हीं गलतियों पे पिन पॉइंट कर रहा हूं। Mistakes in scannable attendance, wrong marking of presence. अब देखो, जैसे अटेंडेंस शीट जनरली एक पे आठ बच्चों की होती है, चार इधर चार इधर। अगर आप केयरफुल नहीं हैं तो इस तरह की गलतियां होती हैं, राइट। अब जैसे ये अटेंडेंस शीट है भाई, एक तरफ खुशी पांडे हैं, एक तरफ यहाँ पे राजेश यादव हैं, दोनों लोगों का अटेंडेंस शीट यहाँ पे लगा हुआ है, रोल नंबर लगा हुआ है। अब खुशी पांडे जी ने क्या किया, खुशी पांडे जी ने जो है यहाँ पे उनको अपना हस्ताक्षर करना था, उन्होंने राजेश पांडे में हस्ताक्षर कर दिया, राजीव यादव में कर दिया, राजेश यादव में कर दिया, तो गड़बड़ हो गया ना, मतलब आपने अपना तो बेड़ा गर्क कर ही लिया, ये बेचारा ये भी चला गया। तो बी वेरी केयरफुल, तुम्हारा एक अलग से पूरा पूरा रेक्टेंगल बना हुआ है, तुम उसके अंदर ही करो। कोई कंफ्यूजन हो, इनविजिलेटर होते हैं, वेल क्वालिफाइड होते हैं, आप उनसे पूछ लें, राइट। मैं तो कहता हूँ omr भी एक बार को दिखवा लिया करो, मैम सर ठीक है ना, ठीक है, कोई कोई बड़ा छोटा नहीं हो जाता, कुछ सजेशन लेने से कोई बड़ा छोटा नहीं हो जाता, ठीक है। Don't let ego come in between, okay. और क्या गलतियां हैं अटेंडेंस शीट में? रॉन्ग प्रेजेंस। कई बार क्या होता है, आपका एक ना सिग्नेचर होता है, प्रतिकृति, यानी जिसको बोलते हैं फैसिमाइल सिग्नेचर, वो जो आपने जब आपने फॉर्म फिल किया है तो आपके सिग्नेचर की स्कैन्ड कॉपी आपने डाली है, वही वाला सिग्नेचर यहाँ अटेंडेंस पे पहले से ऊपर लगा होता है। प्लीज मेक श्योर कि उसी सिग्नेचर की आप प्रैक्टिस कर रहे हैं और सही जगह पे वो सिग्नेचर कर रहे हैं। कई बार विद्यार्थी क्या करते हैं, सिग्नेचर ऐसे कटपुट कर देते हैं, सही तरीके से सिग्नेचर नहीं करते। ये मैं नहीं कर रहा हूं, यूपीएससी बता रही है, राइट। यूपीएससी की वेबसाइट में ये सारी डिटेल्स दे रखी हैं। तो ये जो छोटी-छोटी चीजें हैं, अगर तुम इनका ध्यान रखते हो तो सारी बातें सही रहेंगी। आप अपना पेपर अच्छे से दे के आएंगे, सेंटर पे सही समय से पहुंचिएगा, पानी का बॉटल लेके जाइएगा, रुमाल, सैनिटाइजर, मास्क सब कुछ कैरी करना। एडमिट कार्ड वगैरह की प्रिंट कॉपी तुमने ले ली होगी, ऐसी मुझे उम्मीद है। और अगर किसी प्रकार की तुम्हें कोई तकलीफ हो, कमेंट में, Telegram पे, जहां मर्जी बताओ। मैं प्रयास कर रहा हूं लास्ट तक, एग्जामिनेशन हॉल तक, जो तुम्हारी मदद हो सकती है वो करता रहूंगा। तब तक के लिए बच्चों, जय हिंद, जय भारत।